Question number 2, convert the following radian measures of angles of the sexagesimal system. इस क्वेश्चन में हमें क्या करना है, आपको एंगल की एसआई यूनिट में वैल्यू दी गई है। एसआई यूनिट मतलब radian के अंदर वैल्यू दी जाएगी और उसको आपने कन्वर्ट करना है सेक्साजेसिमल सिस्टम के अंदर। अब सेक्साजेसिमल सिस्टम क्या होता है? सेक्साजेसिमल सिस्टम के अंदर डिग्री होती है, मिनट होते हैं और सेकंड होते हैं। मतलब हमें क्वेश्चन को कन्वर्ट करना है डिग्री, मिनट और सेकंड के अंदर लेके जाना है radian मेजर से। तो चलें स्टार्ट करते हैं पार्ट नंबर 1। पार्ट नंबर 1 है मेरे पास pi by 8 radian, pi by 8, pi by sorry इसको दोबारा लिख लेते हैं, पाई बाई 8 radian. इसको कन्वर्ट करना है हमें डिग्री के अंदर, डिग्री मिनट और सेकंड के अंदर कन्वर्ट करना है। तो कैसे करेंगे, सिर्फ आपने ये लिख देना है पाई की जगह पे 180 पुट करवा देना है बस। याद रखें जब भी आपने radian से डिग्री में जाना हो तो पाई की वैल्यू पुट करवा देनी है 180 डिग्री, क्योंकि हम जानते हैं कि पाई बराबर होता है 180 डिग्री के। अगर आपको ये चीज़ समझ नहीं आई तो आप मेरा जो फर्स्ट लेक्चर है क्वेश्चन नंबर 1 जो है ना, उसमें मैंने इसको बड़े अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है, पहले आप उसको जाके सुन लें तो आपको ये अच्छे तरीके से समझ आ जाएगा। ठीक है, तो पाई की जगह पे आपने सिर्फ 180 डिग्री को डाल दिया ओवर 8। अब ये सारी की सारी वैल्यू किस में आ गई है, डिग्री के अंदर आ गई है। ठीक है, डिग्री डिग्री यहाँ लिख देते हैं डिग्री। आफ्टर सिंप्लीफिकेशन इसको देखें कि 180 को 8 पर आप कर दें डिवाइड, तो यहाँ पे देखें 180 को डिवाइड कर देते हैं 8 पर, तो 8 को 2 पर डिवाइड करेंगे तो ये बनेगा 16 और यहाँ पे ये 2, ये 0। वैसे 8 को मतलब 2 टाइम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा अगेन, यानी कि 16 अपॉन आ जाएगा 4। ठीक है, अब इसको आप किस तरह से लिखोगे, 180 ओवर 8 डिग्री को लिखा जा सकता है 22 डिग्री और प्लस 4/8, प्लस 4/8। ठीक है, 22 डिग्री 4/8 कैंसिल करेंगे तो 4 को ये 8 पर कैंसिल करेंगे तो ये आ जाता है 1/2, 1/2 डिग्री। अब ये फ्रैक्शन फॉर्म आ गई है, तो जब भी फ्रैक्शन फॉर्म में ये तो 22 तो कंप्लीट डिग्री में आ गया नंबर, इसको तो आपने अब सॉल्व कर लिया, लेकिन जब भी फ्रैक्शन फॉर्म में आ जाए तो आपको इसको मजीद सिंप्लीफाई करना होगा, यानी कि ये जो फ्रैक्शन फॉर्म है डिग्री को कन्वर्ट करना होगा मिनट के अंदर। अब आप जानते हो कि मिनट के अंदर जाने के लिए हम क्या करते हैं, जानते हैं कि एक डिग्री के अंदर 60 मिनट होते हैं और एक मिनट के अंदर 60 सेकंड होते हैं। अब आपने डिग्री से कहाँ पे जाना है, मिनट के अंदर जाना है। तो डिग्री से मिनट के अंदर जाने के लिए हमेशा 60 से मल्टीप्लाई करवा देते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, 22 डिग्री एज it is और 1/2 को मल्टीप्लाई करवा देता हूँ 60 से। अब ये डिग्री का साइन खत्म हो गया, बल्कि एक नया साइन आ गया डैश, और डैश यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है मिनट को। सिंप्लीफाई कर लें तो 22 डिग्री और प्लस आ गया 2 को ये कटिंग कर लें, यहाँ पर ये 2 कटिंग करेंगे तो ये बन जाएगा 30, तो ये 30 मिनट। उसके बाद आप प्लस का साइन खत्म कर दें, 22 डिग्री एंड 30 मिनट, ठीक है। और यहाँ पर देखें कि ये जो मैंने किया था ना कि ये 1/2 था ये वाला, अगर इसकी जगह पे मैं इसको मतलब 0.5 लेता था, अगर डेसिमल में भी हल करता तो डेसिमल में भी हल हो जाता। लेकिन तो अगर तो आपकी फ्रैक्शन जो है ना वो इशारे के बाद जो है ना वो रिपीट नहीं हो रही, मतलब टर्मिनेट हो रही है, तो फिर तो आपका रिजल्ट सही आएगा, उसमें एक्यूरेसी है। लेकिन अगर आपका मतलब कि नॉन टर्मिनेटिंग आ जाता है, नॉन टर्मिनेटिंग यानी इशारे के बाद नंबर जो है जैसे मतलब रिपीट होने शुरू हो जाते हैं, 13 13 13 या 6 6 या 7 7, कुछ इस तरह से नंबर आ जाते हैं, तो वो नॉन टर्मिनेटिंग है। तो उस सूरत में अगर आप इशारे की सूरत में इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हो तो आपके आंसर में एरर आ जाएगा, मतलब आंसर कुछ इतना अच्छा नहीं आएगा, उसमें कुछ ना कुछ डिजिट रह जाएंगे। तो इससे बेहतर है कि आप इसको फ्रैक्शन में रहने दो और फ्रैक्शन की मदद से ही हल करो, तो उससे आपके जो रिजल्ट आएंगे वो बिल्कुल एक्यूरेट आएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पार्ट की तरफ चलते हैं। अब part number 2, pi by 6 radian, pi by 6 radian आपने इसकी डिग्री में कन्वर्ट करना है तो कैसे करोगे, सिंपल आपने पाई की जगह पे 180 को पुट करवा देना और ये 6। अब ये वैल्यू कन्वर्ट हो गई है किसके अंदर, डिग्री के अंदर कन्वर्ट हो गई है। तो 6 देखें, इसकी कटिंग कर लेते हैं यहाँ पर, ये देखें 6 1 ज़ार 6 और 6 3 ज़ार 8 और ये 6 0 ज़ार 0, ठीक है। तो ये आंसर आ गया 30 डिग्री। तो अब ये तो 30 डिग्री तो कंप्लीट है, इसके अंदर कुछ भी फ्रैक्शन नहीं है, तो यही हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। उसके बाद नेक्स्ट पार्ट नंबर 3 पर चले जाते हैं। पार्ट नंबर 3 है pi by 4, pi by 4 radian. तो पाई की जगह पे आप लिख दो, पाई की जगह पे आप लिख दो 180, 180 डिवाइडेड बाई ये 4, तो आप इसको भी कैंसिल आउट कर लेते हो। तो 4 को 180 पर अगर पूरा पूरा डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट आ जाता है मेरे पास 45 डिग्री, ठीक है। पार्ट नंबर 4 होगा, पार्ट नंबर 4 है pi by 3 radian, pi by 3 radian, तो पाई की जगह पे लिखो 180 अपॉन 3, तो ये डिग्री में कन्वर्ट हो गया, तो ये रिजल्ट आ जाता है 60 डिग्री। नेक्स्ट पार्ट नंबर 5 पे चले जाते हैं, pi by 2 radian, pi by 2 radian, pi की जगह पे लिखो 180 अपॉन 2, तो ये डिग्री में बन जाएगा कैंसिल आउट करने से 90 डिग्री। और नेक्स्ट पार्ट नंबर 6 जो होगा वो कैसे होगा, पार्ट नंबर 6 2 पाई अपॉन 3 radian, ठीक है। आप इसमें भी यूँ करोगे 2 और पाई की जगह पे लिख देंगे 180 अपॉन आ गया ये 3, अब ये कन्वर्ट हो गया डिग्री के अंदर। आफ्टर सिंप्लीफिकेशन मल्टीप्लाई करोगे तो देखें यहाँ पर ये 3 जो है ना वो कटिंग हो रहा है, तो देखें 3 1 3 3 ये 6 और ये आ गया 0। 60 को 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये बन जाएगा 120 डिग्री। उसके बाद नेक्स्ट पार्ट नंबर 7 है, नंबर 7 है 3 पाई अपॉन 4 radian, तो ये 3 मल्टीप्लाई बाई 180 अपॉन आ गया 4। अब इसके अंदर कटिंग करके आप इसका रिजल्ट मैं डायरेक्ट यहाँ पे लिख देता हूँ, ये आ जाता है 135 डिग्री। और ये नेक्स्ट पार्ट नंबर 8 होगा, पार्ट नंबर 8 5 पाई बाई 6 radian, तो ये देखें पाई की जगह पे सिर्फ आपने 180 रिप्लेस करवा दिया, तो ये सारी की वैल्यू डिग्री में कन्वर्ट हो गई है। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। यहाँ पे देखें ये जैसे ये 6 कटिंग हो रहा है तो 30 30 को मल्टीप्लाई करवा दें 5 से, तो ये आ जाएगा 150 डिग्री। पार्ट नंबर 9, पार्ट नंबर 9 क्या होगा मेरे पास, 7 पाई डिवाइडेड बाई 12 radian। इसमें भी क्या करना है, पाई की जगह पे सिर्फ 180 को रिप्लेस करवा देना है, डिवाइडेड बाई 12, तो ये डिग्री बन जाएगा। तो this is equal to ये रिजल्ट किसके बराबर आ जाएगा, कैंसिल आउट करने से ये बन जाएगा 105 डिग्री। तो नेक्स्ट पार्ट नंबर 10 क्या होगा मेरे पास, 9 पाई अपॉन 5 radian, तो इसमें भी वही सेम मेथड है, 9 और पाई की जगह पे लिख दो 180 ओवर आ गया 5, ये डिग्री में कन्वर्ट हो गया। इसको मतलब आप कटिंग कर लोगे तो ये रिजल्ट आ जाएगा 324 डिग्री। और उसके बाद now the next part is 11 part है, 11 पाई अपॉन 27 radian, ठीक है। इसको आपने कन्वर्ट करना है डिग्री के अंदर। तो सबसे पहले आपने क्या तरीकाकार होता है, आप पाई की जगह पे भी रिप्लेस करवा दो 180 ओवर आ गया 27, तो ये सारी के सारी वैल्यू कन्वर्ट हो गई है डिग्री के अंदर। उसके बाद आप इसको सिंप्लीफाई कर लेते हो, तो यहाँ पे देखें कि ये कटिंग करोगे तो ये 27 कटिंग कर लें, 27 9 पे कट हो रहा है, 9 3 27 और ये 9 2 ज़ार 28 और ये बन गया 20। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने इसको कटिंग कर ली तो ये बनना है 20 पे कट गया और ये 3 पर, तो ये 11 को 20 से मल्टीप्लाई करवा देंगे डिवाइड बाई 3, तो 11 को 20 से ज़रब करवाएंगे तो ये बनेगा 220 अपॉन 3 डिग्री। अब फ्रैक्शन फॉर्म है तो फ्रैक्शन फॉर्म में हम क्या करते थे, फ्रैक्शन फॉर्म में हमें इसके लिए डिवीजन करनी होती है, तो 220 को डिवाइड कर लेते हैं 3 पर, तो 3 6 are sorry 3 3 7 are 21 और ये 1, 3 3 आर जो होगा वो 9 बन जाएगा और 1। इसका मतलब हम इस वैल्यू को लिख सकते हैं, यहाँ पर देखें 220 बाई 3 डिग्री को लिखा जा सकता है 73 डिग्री प्लस ये 1 और ये 3, 1 बाई 3 डिग्री। ठीक है, अभी अगेन फ्रैक्शन फॉर्म आ गई है, तो फ्रैक्शन फॉर्म में हम क्या करते हैं कि इसको मज़ीद सॉल्व करते हैं कि ये वाली जो वैल्यू हमारे पास मौजूद है डिग्री के अंदर है, इसको अब हमें मिनट में लेके जाना है। तो मिनट में कन्वर्ट करने के लिए तरीकाकार क्या होता है कि इसको 60 से मल्टीप्लाई करवा दें तो ये मिनट में कन्वर्ट हो जाता है। तो ठीक है, तो ये 73 डिग्री प्लस ये 3 कटिंग करेंगे इसके ऊपर तो 20 बन जाएगा, तो ये बन गया 20 मिनट, यानी 73 डिग्री प्लस का साइन ख़त्म कर दें और 20 मिनट लिख दें। नेक्स्ट पार्ट नंबर 12 है, पार्ट नंबर 12 है 13 पाई अपॉन 16 radian. इसको भी कन्वर्ट करना है आपने डिग्री के अंदर, तो सबसे पहले आप पाई की जगह पे लिखोगे 180 ओवर लिख दोगे 16। अब ये सारी की सारी वैल्यू डिग्री में कन्वर्ट हो गई है। अब तो सिंप्लीफिकेशन, इसे 4 पर आप काट देंगे, 4 पर काटने के बाद रिजल्ट आ जाएगा 555 अपॉन 4 डिग्री। अब ये फ्रैक्शन फॉर्म है, फ्रैक्शन फॉर्म में आप इसकी डिवीजन कर लोगे, 555 ये 4 पर इसकी करोगे तो ये बन जाएगा 4, यहाँ पे 1 और ये 8, 4 4 आर 16, फिर ये 2 और ये आ गया 5, तो ये आ गया 6 24, यहाँ पे 1 रह गया। आप इसको लिख सकते हो, यानी कि ये जो वैल्यू है 555 डिग्री ओवर 4 डिग्री को लिखा जा सकता है 146 डिग्री और प्लस आ जाएगा 1/4 डिग्री। अब 1/4 डिग्री को आपने कन्वर्ट करना है मिनट के अंदर, तो मिनट के अंदर कन्वर्ट करने के लिए क्या तरीकाकार होता है कि आप इसको 60 से मल्टीप्लाई करवा दो। 60 से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो ये रिजल्ट आ जाएगा हमारे पास 15 मिनट। ठीक है, ये प्लस का साइन है, प्लस का साइन नेक्स्ट स्टेप में आप ख़त्म कर दोगे, 156 डिग्री एंड 15 मिनट। तो नेक्स्ट पार्ट है हमारे पास 13, पार्ट नंबर 13 है 17 पाई ओवर 24। इसको भी देखें, पाई की जगह पे आप लिख दोगे 180 ओवर आ गया 24। अब ये डिग्री में कन्वर्ट हो गया है, ठीक है। अब इसे सिंपलीफाई करोगे, इसको 12 पर जो है ना वो काट देंगे, तो काटने के बाद 12 पर ये कटने के बाद ये रिजल्ट दे देगा 255/2 डिग्री। अब ये अगेन फ्रैक्शन फॉर्म में है, तो फ्रैक्शन फॉर्म को हल करने के लिए हम डिवीजन का मेथड इस्तेमाल करते हैं। तो 255 को 2 पर डिवाइड कर दें तो 2 1 ज़ार 2 और ये 5 2 2 ज़ार 4 और ये 15, तो ये 7 आ जाएगा। तो यहाँ पे ठीक है, अब इसको लिख सकते हैं। अब इसी वैल्यू को 255/2 डिग्री को लिखा जा सकता है 127 डिग्री और प्लस 1/2 डिग्री। अब ये अगेन फ्रैक्शन फॉर्म में आ गया, तो फ्रैक्शन फॉर्म में हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, 1/2 को तो 60 से मल्टीप्लाई करवा दें तो ये मिनट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो 127 डिग्री 30 मिनट और प्लस का साइन ख़त्म करेंगे, 127 डिग्री एंड 30 मिनट आ जाएगा। और नेक्स्ट हमारे पास आ जाते हैं पार्ट नंबर 14। पार्ट नंबर 14 है 25 पाई ओवर 36। पाई की जगह पे 25 ओवर 36 और पाई की जगह पे 180 लिख दिया और इसको मतलब हम कैंसिल आउट करेंगे तो ये रिजल्ट आ जाएगा 125 डिग्री पूरा पूरा, यानी कि आपने इसे 36 पर हमने इसको डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो डिवाइडिंग बाय 36 मैंने किया इसको, ठीक है। तो ये 125 डिग्री पूरी वैल्यू आ गई, कोई भी फ्रैक्शन फॉर्म नहीं है तो इसे मिनट में कन्वर्ट नहीं किया जा सकता। और उसके बाद है पार्ट नंबर 15, इस क्वेश्चन का लास्ट पार्ट है 19 पाई ओवर 13। तो आप सबसे पहले 19 ओवर 13 और पाई की जगह पे लिख देते हैं 180। अब ये सारा वैल्यू किस में कन्वर्ट हो गई है, डिग्री के अंदर हो गई है। आप इसे कटिंग कर लेंगे, कटिंग करने के बाद आपको रिजल्ट मिल जाएगा 855 अपॉन 8 डिग्री। अब इसको डिवीजन का अमल करोगे, डिवीजन 855 को 8 पर डिवाइड करें, 8 1 ज़ार 8। अब देखिए ये 5 पे तो 8 डिवाइड नहीं हो सकता है, एक और डिजिट नीचे लेके आना पड़ेगा, तो ये बन जाएगा 8, एक 0 लगाना पड़ेगा और ये 6 आर हो जाएगा 48 और डिवीजन 7। आप इसको लिख सकते हो 855 ओवर 8 डिग्री को लिखा जा सकता है 106 डिग्री और प्लस 7/8 डिग्री। अब डिग्री से मिनट में जाओगे तो डिग्री से मिनट में जाने के लिए क्या करते हैं, डिग्री से मिनट में जाने के लिए हम 60 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। ये 60 से मल्टीप्लाई किया तो ये मिनट में कन्वर्ट हो गया, तो 106 डिग्री। तो यहाँ पे देखिए कुछ कटिंग कर लें, तो यहाँ पे कटिंग करेंगे 4 पर, तो ये 4 2 ज़ार 8 और ये 4 पे जाएगा तो 15 बन जाएगा। 15 को 7 से कर देंगे मल्टीप्लाई तो ये बनेगा 105 अपॉन 2। अब ये मिनट में आ गया। अब अगेन फ्रैक्शन फॉर्म आ गई है, इसका मतलब हमें 105 को 2 पर डिवाइड करना होगा। तो 105 को 2 पर डिवाइड करें, 2 5 ज़ार 10 और ये 5 2 2 ज़ार 4 और ये 1, मतलब हम इसको अगेन लिख सकते हैं। इसी स्टेप को कंटिन्यू करें तो 106 डिग्री प्लस इसकी जगह पे हम पुट करवा देते हैं 52 मिनट और प्लस 1/2 मिनट, ठीक है। अब अगेन फ्रैक्शन फॉर्म है ये वाले, तो इस फ्रैक्शन फॉर्म को कन्वर्ट कर लेते हैं सेकंड के अंदर। तो सेकंड के अंदर कन्वर्ट करने के लिए मिनट से सेकंड में जाने के लिए अगेन 60 से ज़रब करेंगे तो सेकंड में चले जाएंगे। तो 106 डिग्री प्लस 52 मिनट, ये कैंसिल आउट करेंगे तो ये बन जाएगा 30 सेकेंड। तो रिजल्ट हमारे पास आ जाता है 106 डिग्री 52 मिनट एंड 30 सेकेंड। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सोल्यूशन।